हर बार एक ही जैसे काम करते करते बोर हो जाते हैं। क्यों ना हम कुछ अलग तरीके से काम करें जिससे हमारे काम तो आसान होंगे ही, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे भी बचेंगे और मेहनत भी। तो hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ जिससे आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा और घर बैठे ही आप ये काम कर पाओगे। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दे ताकि सभी के लिए वीडियो काम आए। तो देखिए फ्रेंड्स, हम जब भी नमक, सोडा, सेंधा नमक ये सब लेके आते हैं तो होता क्या है कि जब भी इनको खाली करके रखते हैं तो ये जो सेम होते हैं, जैसे कि मीठा सोडा और ये नमक होता है सेंधा, वो सेम ही कलर का होता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। क्या होता है कि सेम अगर हम रख देते हैं तो हमें पता नहीं चलता है कि ये नमक है या फिर सोडा। तो कभी कभार हम नमक की जगह सोडा भी डाल देते हैं जिससे हमारा पूरा खाना वेस्ट हो जाता है। तो इसको हम कैसे रखें ताकि ऐसी कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो मीठा सोडा है इसकी पैकेट अभी भी है क्योंकि मैं इनको खाली नहीं करती हूँ। जब भी खाली कर देती हूँ तो पता ही नहीं चलता है। तो इसमें देखिए मीठा सोडा है तो मीठा सोडे की जो पैकेट है वो सेम ही मैं इस डब्बे में डाल देती हूँ। और ये देखिए मिक्स भी नहीं होगा और हम इस पैकेट को पढ़ के यूज़ कर पाएंगे। और देखिए कभी कभार ऐसा हो जाता है कि हम खाली करके रख देते हैं, उस सिचुएशन में आपको क्या करना है, तो देखिए हमें इसके ऊपर नाम लिख देना है। अगर ये मीठा सोडा है, नमक है, जो भी है, इसके ऊपर आप नाम लिख दीजिए, इससे हमें पता चल जाएगा कि इसमें नमक है या फिर सोडा। तो यहाँ देखिए मैंने इसमें नमक डाल के रखा है तो मैं नेल पॉलिश से नमक नाम लिख देती हूँ। फ्रेंड्स, ये छोटी-छोटी ही tips हमारे काम बहुत ज़्यादा आसान कर देते हैं। तो इस तरह से अगर हम काम करेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ देखिए हमारे बहुत से ऐसे पैकेट होते हैं जो हम यूज़ करते हैं और थोड़ा बहुत बच जाता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए बोर्नवीटा है, जलजीरा है, तो ये बोर्नवीटा देखिए मैं इसमें रखी थी तो थोड़ा बहुत बचा था, ये गिर गया है। एक बार मैंने साफ़ किया और फिर से देखिए ये इस तरह से फैल गया है। तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, मेहनत होती है। तो इससे तो अच्छा है कि हम इन पैकेट को ऐसे रखें ताकि हमारा काम भी ना बढ़े और ये सही से रहे। तो देखिए बच्चों के पास बहुत से ऐसे पेन होते हैं जो ख़राब हो जाते हैं और उनकी जो कैप होते हैं वो आप ले लीजिए। यहाँ मैंने देखिए कैप लिए हैं। अब देखिए ये कैप बहुत ज़्यादा काम आते हैं। इस तरह से आपको क्या करना है, डबल करके पैकेट को और इसके ऊपर लगा देना है। तो देखिए ये कितना बढ़िया तरीके से पैक हो चुका है। अब जब भी हमें यूज़ करना हो तो कैप को हम निकालेंगे और यूज़ कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि सभी के लिए वीडियो काम आए, तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। अब देखिए जो भी हमारे पास कैप बचे होते हैं और ये जो बिस्किट के खाली पैकेट इस तरह से रह जाते हैं, सिल जाते हैं, तो आप इस तरह से रखिएगा। एक तो देखिए कम ही स्पेस में ये सारे आ जाएँगे। तो कितना बढ़िया तरीका है, ज़रूर ट्राई करिएगा। अगला टिप मेरा बहुत ही यूज़फुल है। देखिए, जब भी हम चाय बनाते हैं, सुबह के टाइम हर बार हम चाय बनाते हैं, क्योंकि चाय ना बने तो दिन ही नहीं निकलता है। तो इसलिए सबसे पहले हमारा काम यही रहता है कि हम चाय बना के, और वो भी अच्छी और कड़कदार चाय, तभी हमारा दिन भी अच्छा निकलता है और हमारा माइंड भी फ्रेश रहता है। लेकिन फ्रेंड्स, होता क्या है कि ये जो चाय पत्ती रहता है, हम क्या करते हैं, इसको फेंक देते हैं। इसको हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, थोड़ा पानी डाल के और अच्छे से इसको धो लेना है। धोने के बाद जो ये मसाला है इसको हम अलग कर देंगे। तो देखिए होता क्या है फ्रेंड्स, जब भी हम रोटी बनाते हैं तो रोटी क्या है, तवे के ऊपर बार-बार में लग जाती है, चिपक जाती है, अच्छे से नहीं बन पाती है, ना ही ये रोटी फूल पाती है। तो फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब भी इस तरह का तवा होता है, इसमें अगर पहले से रोटी चिपकी हुई है तो आप सोच लीजिए कि आपकी सारी रोटी वो जलेगी। तो आपको करना क्या है कि जो हमने ये चाय पत्ती अलग से किया है वो हम डालेंगे तवे के ऊपर। तो गैस को हमें जला लेना है और इस चाय पत्ती को डाल देना है तवे के ऊपर। अब हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर और अच्छे से इसको देखिए इस तरह से तवे के ऊपर सेक लेना है, ताकि क्या है कि जो भी तवे का चिकना है या फिर जो रोटी चिपकी हुई है पहले से, अच्छा सा साफ़ नहीं है, तो आप इस तरह से इसको क्लीन कर लीजिए। आप सप्ते में दो तीन बार इसको ज़रूर से इस तरह से कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको यकीन नहीं होगा, जब भी आप रोटी बनाओगे तो रोटी बिल्कुल भी इसके ऊपर नहीं लगेगी और रोटी इतनी फूली फूली सॉफ्ट बनेगी। बहुत यूज़फुल है और इस तरह से आप तवे को साफ़ करोगे तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से देखिए ये साफ़ हो चुका है। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। अलग-अलग डिज़ाइन की चूड़ियाँ लाना सभी को पसंद रहती है। महिलाएँ चाहे कितनी भी चूड़ियाँ हो क्यों ना हो, देख लेते हैं डिज़ाइन और लेके आ जाते हैं और हमारी चूड़ियाँ इतनी बढ़ जाती है और फिर ये जो पुरानी चूड़ियाँ होती है हम उनको रख देते हैं। तो ये जो मेटल की चूड़ियाँ होती है इनका हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। एक आइडिया मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, ये जो मेटल की चूड़ियाँ होती है इसको आप देखिए इस तरह से कट कर लीजिए। आप चाहे तो प्लास से कर सकते हो, लेकिन मेरे पास अभी देखिए प्लास नहीं है तो मैं सीधा ही इस तरह से इसके दो टुकड़े कट कर लूँगी। फ्रेंड्स, आप जब भी ये काम करें थोड़ा ध्यान से करिएगा। अगर आप प्लास से कर रहे हो तो ये आसानी से हो जाएगा, लेकिन जब आप हाथ से करोगे तो थोड़ा टाइम आपको लगेगा। अब देखिए आपको क्या करना है, इसका शेप हमें कुछ इस तरह से बनाना है। देखिए इस तरह से, तो ये देखिए एस शेप का ये बन चुका है कुछ इस तरह से। और सेम हम दूसरा टुकड़ा जो हमने कट किया है उसका भी हम इस तरह से ही बना लेंगे।
यहाँ देखिए मैंने दो ये एस बना लिए हैं। तो अब हमारे पास दो तीन चूड़ियाँ हैं तो ये छः सात हम इस तरह के शेप बना लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने इतने सारे बना लिए हैं। अब देखिए हमारे पास जो हैंगर है वो आप ले लीजिए और हैंगर हमारे पास अलग अलग तरीके की होती हैं। देखिए ऐसा भी होता है और एक देखिए ये बंद वाला भी होता है। तो आपको ये वाला हैंगर लेना है। इसमें देखिए आपको जो आपने ये डिज़ाइन बनाई है वो आप इसमें लगा दीजिए हैंगर में और थोड़ा इसको ऊपर से बंद भी कर दीजिए हाथ से ताकि ये निकले ना। तो सारे को हम इसमें लगा देंगे। तो यहाँ देखिए जितने भी मैंने ये बनाए हैं वो सारे मैंने हैंगर में लगा दिए। अब देखिए हम चाहे तो इसको रूम में लगा सकते हैं या फिर हम किचन में लगा सकते हैं, जहाँ पर भी आपको ज़रूरत है वहाँ पर आप ये लगा दीजिए। जैसे कि मुझे ज़रूरत है ये किचन में, तो यहाँ देखिए ये गीज़र लगा हुआ है, कोई कील नहीं है तो मैं इसी में यहाँ पे लगा लेती हूँ। और गीज़र देखिए मेरे एकदम सिंक के ऊपर है। तो अब देखिए मैं इसको यहाँ पे लगा लेती हूँ। अब हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो जब भी हम बर्तन धोते हैं जैसे कि ये कप हुए, तो इन कपों को धोने के बाद हम क्या है कि इनको सेफ जगह पे रखना चाहते हैं। अगर हम सभी बर्तनों के साथ में इसको रख देंगे तो ये कप क्या है झड़ जाएंगे, तो इनको हमें अलग से ही रखना पड़ता है। तो क्यों ना हम ये स्टैंड बना लें और जितने भी हमारे कप है धो धो के सीधा ही हम यहाँ पे लगा दें। तो कितना बढ़िया तरीका है। देखिए आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।